नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम एक ऐसी टॉपिक पे बात करेंगे जिसके बारे में हर young लोग परेशान हो जाते हैं, knee pain in young. मैं Dr.Ankit Bhartia एंड मैं प्रैक्टिस करता हूँ Sparsh orthopaedics and sports injury centre, Sohna road, Gurgaon में। तो दोस्तों, कभी भी 20 से 30 साल की उम्र में अगर किसी को दर्द होती है घुटने में तो वो बहुत परेशान हो जाते हैं कि इतनी कम उम्र में दर्द हो गई और अब आगे चल के घुटने पूरे ख़राब हो जाएंगे, घुटने जल्दी घिस जाएंगे, घुटना बदलना पड़ेगा। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। जब भी कभी young लोगों में दर्द होती है, इसके कारण थोड़े डिफरेंट हो सकते हैं as compare to knee pain in adult से। तो दोस्तों young लोगों में जो दर्द होती है इसके बहुत सारे कारण होते हैं। इसमें सबसे पहला दोस्तों, किसी भी तरह की इंजरी की वजह से ये दर्द हो सकती है। सबसे पहले दोस्तों इसमें जो इंजरी हो सकती है वो आपके गद्दे फटे हुए हो सकते हैं। घुटने के बीच में दो गद्दे होते हैं, मीडियल एंड लैटरल मेनिस्कस, ये गद्दे फटने की वजह से दर्द हो सकती है। दूसरा, Ligament tear होने की वजह से दर्द हो सकती है। तो किसी भी तरह की इंजरी की वजह से ये दर्द हो सकती है। फिर दोस्तों दूसरा आता है inflammatory arthritis. Any form of inflammatory arthritis can also cause pain in the young, जैसे कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस एक बहुत कॉमन कारण होती है जिसकी वजह से घुटनों में young लोगों में दर्द होती है। इसके साथ कई बार सूजन भी आ जाती है, दूसरे जॉइंट भी कई बार एसोसिएटेड होते हैं इस पेन के साथ। फिर आता है दोस्तों इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस में सेकंड मोस्ट कॉमन कारण is gout, जिसमें कि यूरिक एसिड थोड़ी बढ़ी हुई मिलती है हमें। इसकी सिंपल Treatment से ही ये चीज़ें ठीक हो जाती हैं। फिर तीसरा दोस्तों, किसी भी तरह की कार्टिलेज की इशू young लोगों में दर्द कर सकती है। इसमें दोस्तों हम तीन चीज़ों का बात करेंगे। सबसे पहला तो chondromalacia patellae. Chondromalacia patellae दोस्तों, पेटेला की अंडर सरफेस में जो कार्टिलेज की कवरिंग होती है इसके ऊपर टीयर्स हो जाते हैं, इसके ऊपर कार्टिलेज डिफेक्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये दर्द होती है। तो एक chondromalacia patella बहुत बड़ा कारण है जिसकी वजह से ये दर्द होती है। ये होता कैसे है? Over exertion, over exertion with a high flex knee, इसकी वजह से फीमर एंड पेटेला की अंडर सरफेस बोन पे बहुत ज़्यादा प्रेशर होती है एंड पेटेला की under surface of the cartilage थोड़ी टीयर हो सकती है। तो ये बहुत ज़्यादा एक्सर्शन की वजह से, बहुत ज़्यादा running, jogging, jumping, squats, lunges, burpees, इन सब को करने से ज़्यादा होती है। तो दोस्तों एक कारण young लोगों में chondromalacia patella बहुत कॉमनली होती है। फिर दोस्तों दूसरा ऑस्टोकॉन्ड्राइटिस डेसिकेंस भी एक बड़ा कॉमन कारण है, जिसमें कि एक छोटा सा टुकड़ा आपके यूजुअली ये फीमर बोन में होती है, फीमर की जो कार्टिलेज की कवरिंग होती है उसके साथ एक बोन का टुकड़ा एसोसिएटेड होता है एंड इसमें एक छोटी सी डिफेक्ट आ जाती है जिसे हम बोलते हैं ऑस्टोकॉन्ड्राइटिस डेसिकेंस। इसकी अलग अलग ग्रेडिंग होती है कि क्या वो अपने बोन से अटैच है कि नहीं, क्या वो उससे पार्शियली सेपरेटेड है, क्या वो कम्प्लीटली सेपरेटेड है, पूरी की पूरी एक लाइन दिख रही है। ये यूजली एमआरआई से इसकी ग्रेडिंग होती है ऑस्टोकॉन्ड्राइटिस डेसिकेंस की।
और ये भी यूजली कई बार jerky movements and over exertion की वजह से होती है। तो दोस्तों एक और कारण जो इसमें होता है वो होता है ऑस्टियोकॉन्ड्राइटिस डेसिकेंस। फिर दोस्तों तीसरा आता है कि ओवरऑल कार्टिलेज ही ख़राब हो रहे हैं young लोगों में। ओवरऑल कार्टिलेज ख़राब होना जिसे हम बोलते हैं ऑस्टियोआर्थराइटिस, जो मोस्ट कॉमनली ओल्ड एज में दिखती है, आजकल young लोगों में भी बहुत कॉमनली पाई जा रही है। तो osteoarthritis is again very common कारण now days in young people. और ये होती कैसे है? Again lot of over exertion, using your knee in a very bad posture, बहुत ज़्यादा स्क्वाट्स, लंजेस, बर्पीज करना, बहुत ज़्यादा स्क्वाट करके बैठना, पालती मार के ज़्यादा बैठना, कोई ऐसी एक्सरसाइज करना जिसमें घुटना बहुत ज़्यादा मोड़ के बैठना पड़ता हो आपको, इन सब चीज़ों से घुटने की कार्टिलेज जल्दी ख़राब हो जाती है। तो दोस्तों osteoarthritis in young is another cause of concern जिसकी वजह से ये दर्द होती है। फिर दोस्तों आता है कि young लोगों में कई बार हल्की फुल्की नी की मैल अलाइनमेंट होती है। मैल अलाइनमेंट की वजह से पैटेला जो बीच की बोन होती है वो उसकी टेंडेंसी होती है थोड़ी सी आउटवर्ड सबलक्सेट करने की। तो कई बार इसकी वजह से भी यूजली पेटेलोफेमोरल जॉइंट की आर्थराइटिस होके इस जगह पे दर्द होनी शुरू हो जाती है। तो दोस्तों ये थी हमारी थोड़ी कॉमन सी कारण जिसमें कि इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस यानी कि gout, rheumatoid arthritis, other form of arthritis can cause pain. Second is injury to the knee जिसमें कि meniscus tear, ligament tear can cause pain. फिर तीसरी आती है कार्टिलेज इश्यूज जिसमें कि chondromalacia patella या फिर ऑस्टियोकॉन्ड्राइटिस डेसिकेंस या फिर generalised osteoarthritis can cause pain. फिर मैल अलाइनमेंट कैन कॉज पेन। अब दोस्तों इन सब चीज़ों से प्रिवेंशन कैसे हो, बचा कैसे जा सकता है इन सब चीज़ों से? जैसे chondromalacia patella आपने देखा ओवर एक्सर्शन की वजह से होती है, ऑस्टियोकॉन्ड्राइटिस थोड़ी ओवर एक्सर्शन की वजह से भी होती है, इंजरी की वजह से भी होती है, ऑस्टियोआर्थराइटिस डेफिनेटली ओवर एक्सर्शन की वजह से होती है। तो दोस्तों इन सब चीज़ों से बचा कैसे जा सकता है? तो दोस्तों prevention of knee pain in young. अब दोस्तों इसमें सबसे पहली चीज़ आती है, आपको थोड़ी फिटनेस रेजिम मेंटेन करनी चाहिए, लेकिन ऐसा फिटनेस नहीं करना चाहिए जिसमें घुटने पे बहुत ज़्यादा जोर पड़ता हो। तो दोस्तों young लोगों को ऐसा क्या करना चाहिए कि knee pain हो ही ना और आगे चल के डेवलप हो ही ना? तो दोस्तों सबसे पहला a very good balanced diet सबसे इम्पॉर्टेंट है इसमें, क्योंकि अगर आपका खाना पीना अच्छा नहीं होगा, टाइमली नहीं होगा, तो इसमें सबसे ज़्यादा जोर आपकी मांसपेशियों पे, आपके जोड़ों पे पड़ता है और आपके जोड़ जल्दी ख़राब हो सकते हैं, leading to pain in young people. फिर दूसरा दोस्तों, अगर आपका वेट थोड़ा हायर साइड में है तो आपको वेट रिडक्शन के ऊपर थोड़ा काम करना चाहिए, आपको अपने फिटनेस के ऊपर थोड़ा सा वर्कआउट करना चाहिए ताकि आपकी वेट थोड़ी सी कम आ जाए। एटलीस्ट आपको ये मेंटेन करना चाहिए कि आपकी बीएमआई अप्रॉक्सीमेटली 18 टू 24.9 के बीच रहे, क्योंकि जब ये बीएमआई आपकी सटीक रहती है, जब आप अच्छे बीएमआई के रेंज में रहते हो तो ऑटोमेटिकली आपकी वेलबींग अच्छी रहती है, फिटनेस अच्छी रहती है और आपके घुटने पे जोर कम पड़ता है। तो weight maintenance is very important. फिर तीसरा आता है दोस्तों bit of stamina, bit of strength, जिसमें कि हम रिकमेंड करते हैं कि आपको थोड़ी एक्सरसाइज करनी चाहिए। एक्सरसाइज में दोस्तों it is usually top to bottom throughout exercise करनी चाहिए आपको, क्योंकि जब आप जिम जाते हो तो हर पार्ट की एक्सरसाइज करते हो, इससे जॉइंट बहुत अच्छे मेंटेन होते हैं। अगर आपको आउटडोर वॉकिंग या रनिंग का शौक है, we still recommend, इसमें आपकी walking is one of the best thing to do and another best thing to do is swimming, जिसमें कि घुटने पे जोर पड़ता ही नहीं है। At the same time you are moving around all the all parts of the body top to bottom, तो ये सब बहुत अच्छी एक्सरसाइजेज होती हैं। इसके अलावा दोस्तों एरोबिक्स, कार्डियो, जिसमें बहुत ज़्यादा स्क्वाट्स, लंजेस, घुटने को मोड़ना ना पड़ता हो, बहुत ज़्यादा जंप ना करना पड़ता हो, ये सब एक्सरसाइजेस भी बहुत अच्छे होते हैं दोस्तों। फिर दोस्तों आता है थोड़ा role calcium and vitamin D का। young लोगों में यूजली कैल्शियम की ज़रूरत नहीं होती। अगर आप मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स किसी भी तरह से लेते हो, दूध, दही, पनीर, छेना, लस्सी, छाछ, चीज़, किसी भी तरह से लेते हो, थोड़ा आपका ग्रीन लीफी वेजिटेबल का इंटेक अच्छा है, फ्रूट्स में यानी कि बनाना, एप्पल, इन सब चीज़ों का इंटेक अच्छा है। अगर आपके नट्स के इंटेक अच्छे हैं, अगर आपके ड्राई फ्रूट्स में खास करके अंजीर का इंटेक अच्छा है, तो आपको यूजली कैल्शियम की ज़रूरत young लोगों में नहीं पड़ती, लेकिन विटामिन डी की ज़रूरत पड़ती है। विटामिन डी यूजली सनलाइट अच्छे कंट्री में भी कम पाई जाती है young लोगों में भी, क्योंकि सबसे पहला एक्सपोजर कम होता है। एक्सपोजर अच्छा होने के बावजूद भी आ, हमारी मेलानिन की कंटेंट स्किन में ऐसी होती है कि इसमें विटामिन डी बन नहीं पाती, जिसे हम बोलते हैं विटामिन डी पैराडॉक्स। तो ऐसे में भी विटामिन डी सप्लीमेंट अलग से लेना चाहिए। आप ये किसी चिकित्सक से सलाह करके लेना, अपने से आपको ये नहीं लेना चाहिए, क्योंकि कई बार इसकी लेवल काफ़ी शूटअप कर जाती है, तो vitamin D short up level के भी अलग साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। फिर दोस्तों आता है आपका वर्क करने का, काम करने का पोस्चर। इसमें दोस्तों सिर्फ एक दो चीज़ों पे मैं स्ट्रेस डालूंगा कि आपको कभी भी जैसे वर्क फ्रॉम होम चलती है तो बहुत लोग क्या करते हैं, पालथी मार के बेड पे बैठ जाते हैं एंड आगे एक छोटा सा टेबल लगा के लैपटॉप पे बैठते हैं। दिन भर आपका घुटना मुड़ा रह गया, प्रेशर पड़ते रहती है उस पर, तो इसमें भी पेटेलोफेमरल जॉइंट पे जोर ज़्यादा पड़ता है। वज्रासन करने वाला पोस्चर, बहुत ज़्यादा अगर आप घुटना मोड़ के बैठे रहते हो पूरा बॉडी वेट के साथ, अगेन इसमें पेटेलोफेमरल जॉइंट पे बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ती है, तो ये सब पोस्चर आपको ज़्यादा देर के लिए नहीं अटेंड करना चाहिए। आप पालथी मार के बैठ सकते हो, लेकिन बहुत लंबा सिटिंग नहीं होना चाहिए। आधे पौन घंटे बैठ गए फिर आपका पोस्चर चेंज होना चाहिए, फिर आप घुटना सीधा कर लो या 90 डिग्री फ्लेक्स करके टेबल चेयर पर बैठ जाओ।
वेरी ये चीज़ आपके लिए अच्छी रहती है। और दोस्तों लास्ट में specific exercises of the knee and ankle किसी फिजियोथेरेपिस्ट से मिलके अगर आप young एज से ही करना शुरू कर देते हो, इससे अच्छा कुछ नहीं होता, क्योंकि जो फिजियोथेरेपिस्ट आपको एक्सरसाइजेस बताते हैं नी एंड एंकल की, those are non weight bearing exercises, जैसे कि बेड पे लेट के आपने घुटने के नीचे एक टॉवल रोल लगाया और घुटना प्रेस किया, सेम वे एंकल के नीचे आपने टॉवल रोल लगाया और घुटना प्रेस किया, इसमें बॉडी वेट नहीं जाती घुटने से and at the same time you are strengthening your quadriceps muscle. इससे घुटने भी स्ट्रांग हो गए, घुटने पे जोर भी नहीं पड़ा, आपके घुटने ख़राब भी नहीं हुए, एजिंग भी नहीं हुई। तो दोस्तों इनसे अच्छी एक्सरसाइजेस नहीं होती। तो starting these exercises in a young age is highly recommended. अब दोस्तों आते हैं इसकी Treatment के बारे में। हम young लोगों की पेन को ट्रीट कैसे करते हैं। सबसे पहले दोस्तों इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस, जिसमें कि हमने बताया कि इसमें गठिया बाय यानी कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो सकती है, गाउट हो सकती है जिसमें कि यूरिक एसिड हमें बढ़ा हुआ मिल सकता है। ये बहुत ही ईजिली मेडिकल Treatment यानी कुछ दवाइयों से ठीक हो जाती है चीज़ें। तो दोस्तों इसमें सिर्फ मेडिकल Treatment में कुछ दवाइयाँ चलती हैं एंड ये बहुत अच्छे से आराम आ जाता है आपको। एंड दवाइयाँ, यूरिक एसिड की दवाइयाँ तो बहुत जल्दी बंद हो जाती है, रूमेटॉइड आर्थराइटिस की दवाई काफ़ी लंबी खानी पड़ सकती है, लेकिन ये ठीक ज़रूर हो जाती है। फिर दोस्तों आते हैं दूसरा इंजरी। इंजरी में दोस्तों या तो Ligament tear होती है या मेनिस्कस टीयर होती है। इनका इलाज दोस्तों आपको पता ही है ग्रेड वाइज, हमने इसके पहले भी वीडियो बना रखे हैं ACL टीयर के ऊपर, MCL टीयर के ऊपर, मेनिस्कस टीयर के ऊपर। तो हर इंजरी ग्रेड वाइज बहुत आराम से ट्रीट कर सकती है। इसमें यूजली मोटा मोटी देखें तो ग्रेड वन ग्रेड टू इंजरी में सर्जरी की ज़रूरत नहीं पड़ती, थोड़ा conservative measures, rest followed by exercises से इलाज हो जाता है। अगर बहुत ज़्यादा टीयर है, grade three and above tear है, तो इसमें यूजली दूरबीन द्वारा आर्थ्रोस्कोपिक लिगामेंट रिकंस्ट्रक्शन या मेनिस्कस रिपेयर से आपका इलाज बहुत अच्छे से हो जाता है। फिर दोस्तों आते हैं इसमें कार्टिलेज के इश्यूज़। सबसे पहला chondromalacia patella. कॉन्ड्रोमलेशिया में जैसे कि मैंने बताया पेटेला की अंडर सरफेस की कार्टिलेज ख़राब हो जाती है। इसमें दोस्तों अगेन कॉन्ड्रोमलेशिया की भी ना ग्रेडिंग होती है। ग्रेड वन जिसमें कि हल्के फुल्के टीयर्स होते हैं, ग्रेड टू जिसमें थोड़े रेशे से निकल जाते हैं, ग्रेड थ्री जिसमें कार्टिलेज के अंदर डिफेक्ट हो जाती है, एंड ग्रेड फोर पूरी बोन तक डिफेक्ट होती है। इसमें भी दोस्तों ग्रेड वन ग्रेड टू में यूजली सर्जरी की ज़रूरत नहीं पड़ती, कुछ आपकी क्वाड्रिसेप्स स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज एंड थोड़ा लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन जिसमें कि हम बताते हैं कि घुटना ज़्यादा मोड़ना नहीं है आपको, घुटना 90 से सीधा रहना चाहिए ताकि वो ग्रूव में ज़्यादा देर तक रहे ना। तो इन सब चीज़ों लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, थोड़ी एक्सरसाइज एंड कुछ मेडिकेशन से काफ़ी हद तक चीज़ें बेटर हो जाती हैं। ग्रेड थ्री एंड अबव में कई बार इसमें दूरबीन से हमें अंदर जाके छोटी सी सर्जरी करनी पड़ती है और इससे चीज़ें एकदम परफेक्ट हो जाती हैं।
फिर दोस्तों आता है दूसरा हमारा ऑस्टियोकॉन्ड्राइटिस डेसिकेंस, जिसमें कि मैंने बताया एक छोटा सा एरिया बोन और कार्टिलेज का अपने नॉर्मल बोन से हल्की सी सेपरेटिंग टेंडेंसी होती है, उसमें वो डिफेक्ट रहती है वहाँ पे। इसमें दोस्तों अगेन अगर स्टेबल लीजन दिखता है हमें और छोटा लीजन दिखता है, अगेन कुछ हफ्तों का रेस्ट फॉलोड बाय एक्सरसाइज, ये चीज़ें ठीक हो जाती हैं। लेकिन अगर लीजन बड़ा है और हमें लग रहा है कि वो लीजन अनस्टेबल है तो उसमें दो तरीके से ट्रीट होती है। या तो हम इसमें मल्टीपल के वायर से ड्रिल कर देते हैं, इससे यूजली वहाँ पे ब्लड सप्लाई बहुत अच्छी आ जाती है तो हीलिंग हो जाती है। या तो फिर हम एक बहुत छोटे से स्क्रू, जिसे हम हर्बर्ट स्क्रू बोलते हैं, अगर लीजन बड़ा होता है, अनस्टेबल लगता है, तो हम इस स्क्रू से इस फ्रैगमेंट को फिक्स कर देते हैं, तो ये भी दोस्तों दूरबीन से हो जाती है। एंड अगेन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि दो से तीन महीने के बाद आप दोबारा खेलना कूदना शुरू कर देंगे। फिर तीसरा कार्टिलेज का इश्यू दोस्तों, जैसे कि हमने सुना ऑस्टियोआर्थराइटिस आती है। ऑस्टियोआर्थराइटिस young लोगों में भी होती है, तो इसमें भी दोस्तों यूजली young पेशेंट में ऑपरेशन की यूजली ज़रूरत नहीं पड़ती है। इनिशियल स्टेजेस में इसमें थोड़ा रेस्ट, एक्सरसाइजेस, बहुत एक्सटेंसिव एक्सरसाइजेस कराते हैं हम इसमें, और साथ में कुछ मेडिकेशन, इससे भी चीज़ें काफ़ी हद तक बेटर हो जाती हैं। अगर आपका, आपकी उम्र यूजली पैंतालीस से कम है, आर्थराइटिस मीडियल साइड में बहुत ज़्यादा है, तो इसमें यूजली दो और प्रोसीजर से आपकी चीज़ें और बेटर हो सकती हैं। पहला प्रोसीजर दोस्तों जो हम इसमें करते हैं वो होती है high tibial osteotomy. High tibial osteotomy सिर्फ ऐसे कंडीशन में की जाती है जिसमें कि medial compartment of the knee आपकी ऑस्टियोआर्थराइटिक है, तो सिर्फ अंदर वाले हिस्से में घुटने में अगर दर्द होती है और आपको लग रहा है कि आपको चलने फिरने में काफ़ी पेन है, आपकी उम्र कम है, जिसमें कि हम टोटल नी रिप्लेसमेंट नहीं सोचते, तो इसमें यूनी कंपार्टमेंटल नी रिप्लेसमेंट या फिर हाई टिबियल ऑस्टियोटॉमी, इन दोनों प्रोसीजर से आपका काफ़ी दिन तक काम चल सकता है। ये दोनों ही नी रिप्लेसमेंट से टोटल नी रिप्लेसमेंट के मुताबिक बहुत छोटी सर्जरी होती है। इसमें रेस्ट भी ज़्यादा नहीं होता, घुटना मोड़ना भी जल्दी शुरू करते हैं हम लोग, और बैक टू ऑफिस बहुत जल्दी जा सकते हो आप। तो ये चीज़ से भी आपकी अर्ली ऑस्टियोआर्थराइटिस को हम टैकल कर सकते हैं। फिर लास्टली दोस्तों आती है मैल अलाइनमेंट ऑफ the नी, जिसकी वजह से पैटेलोफेमोरल जॉइंट में कई बार दर्द हो सकती है एंड पैटेला की टेंडेंसी हो सकती है बाहर जाने की। तो ये अगेन दोस्तों हम इसमें कुछ आपकी असेसमेंट करते हैं नी की, स्टैंडिंग एक्सरे लेके हिप से लेके एंकल तक की। इसमें हम कुछ एंगल निकालते हैं जिसे क्यू एंगल बोलते हैं। आपकी क्लिनिकली क्यू एंगल भी हम निकालते हैं बेड पे लेटा के आपको, एंड इस पर हम फिर असेस करते हैं। अगर आपकी क्यू एंगल बीस से बाईस से ऊपर होती है तो इसमें यूजली हम थोड़ी लिम्ब अलाइनमेंट सर्जरी करते हैं, या फिर लिम्ब अलाइनमेंट सर्जरी नहीं करते हैं तो इसमें पैटेला को अलाइन करने की सर्जरी की जाती है। इसके बाद भी आपका घुटना एकदम पेन फ्री हो सकता है। तो दोस्तों young लोगों में अगर आपको पे, अगर आप young हो और आपको पेन है घुटने में, आपको डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ये बहुत ही आराम से टैकल हो सकती है। धन्यवाद दोस्तों। Do like, share and subscribe and press the bell icon. Thank you.